नमस्कार प्यारे साथियों, एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। तो जैसे कि आप अभी थंबनेल में देख रहे हो क्या कुछ लिखा हुआ है मैंने और क्यों लिखा है, इस पर हम चर्चा करेंगे। और ये जरूरी बातें हैं, सारी इंपॉर्टेंट बातें आप सभी के लिए। एक एक मैं आपको पॉइंट बताऊंगा क्या कुछ इसके अंदर, अ, जो मुद्दा आज का बन रहा है। यहां मैंने जो लिखा हुआ है HSSC सुधर जाओ, बंद करो अपनी मनमानी। तो HSSC तो सुधरने वाला अभी है नहीं, आप सभी को पता है। और जो अपनी मनमानी वो चला रहे हैं उसको बंद करवानी पड़ेगी। बंद करवाओगे तभी क्या है, जो उम्मीदवारों के साथ जो अन्याय हो रहा है वो बंद होगा। और आप सभी को एक साथ होना जरूरी है। अगर आप एकजुट नहीं हुए तो ये HSSC की जो मनमानी है वो ऐसे ही चलती रहेगी और उम्मीदवारों के साथ जो अन्याय है वो होता रहेगा। तो क्या कुछ मुद्दा है, पूरे मुद्दे पे हम बात करते हैं। सबसे पहला पॉइंट आज हम देखते हैं भी Technical जो वैकेंसीज है हरियाणा के अंदर, क्योंकि इस पे बोलना जरूरी है। Technical पर अभी तक किसी बंदे ने कोई भी नहीं बोला है। कोई भी अगर मान लीजिए यूट्यूबर जो भी है या फिर कोई भी, अ, अलग जो भी, अ, अधिकारी है, उन्होंने Technical वैकेंसी को जो सीटी के अंडर में ले रहे हैं, इस पर एक भी अभी तक कोई भी मांग इन्होंने नहीं उठाई है। तो इस पर हमें बोलना जरूरी है, क्योंकि आप सभी को पता है जो भी हरियाणा के अंदर Technical वैकेंसीज होती है, पूरा मैं आपको एग्जाम्पल बताऊंगा, एग्जाम्पल समझाऊंगा क्या कुछ मुद्दा ये हो रहा है पूरा, ठीक है। तो जैसे जे आप सभी को पता है भी Technical जो, अ, जो वैकेंसी है वो बोल रहे हैं भी सीईटी के अंडर में होगी, ठीक है ना। तो इसका मैं थोड़ा सा आपको दिखा देता हूं पहले क्या कुछ पूरा प्रोसेस है। जैसे कि आपने ये आज न्यूज तो पढ़ ली होगी सभी ने, ये मैं आपको न्यूज नहीं दिखा रहा। मेन मुद्दा मेरा क्या है, जो Technical वैकेंसी का मुद्दा रहेगा। कहीं आप बच्चे सोच रहे हो आप, अ, इस न्यूज को पढ़ कर क्या वीडियो बना रहे हो, इस तरह से कोई कुछ सिस्टम है। पूरा हमारा जो मकसद है आज Technical वैकेंसी को सीटी के जो, अ, दायरे में ले रहे हैं उस पर हमारा मुद्दा रहेगा। तो यहां पर थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहता हूं, देखिए क्या कुछ दिया हुआ है भी हरियाणा में शिक्षकों के लिए नहीं होगी सीईटी, मगर HSSC अपनी परीक्षा लेगा। यानी कि आप सभी को पता है कि जो सीईटी के अंडर में क्या है, सीईटी, इसके अंडर में एक तो शिक्षा की जितनी भी वैकेंसी है, जैसे कि टीचर वगैरह की वैकेंसी है, वो सीईटी के अंडर में नहीं होगी। दूसरी उन्होंने बोला है जो पुलिस की वैकेंसी है कांस्टेबल की, वो इसके अंडर में नहीं होगी। अब इन दोनों को इन्होंने बाहर कर रखा है, तो Technical वैकेंसी इसके अंडर में कैसे आ सकती है? पूरा सिस्टम Technical का भी अलग होता है। अब मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूं Technical का पूरा प्रोसेस अलग कैसे होता है। चलिए हम देखते हैं, एग्जाम्पल के रूप में समझ लेते हैं। जैसे हम यहां पर बात करते हैं, देखिए क्या कुछ हमारे पास प्रोसेस रहेगा कि मान लीजिए किसी स्टूडेंट ने कर रखी है आईटीआई, ठीक है ना, उसके पास आईटीआई है। अब आईटीआई आप सभी को पता है भी टेंथ क्लास के बाद डायरेक्ट बच्चा करता है आईटीआई, और दो साल की जो आईटीआई मान लीजिए इलेक्ट्रीशियन से बात कर रहा हूं मैं, अभी लेटेस्ट पीछे वैकेंसी निकली थी इलेक्ट्रीशियन की। इलेक्ट्रीशियन की पोस्ट थी जिसके अंदर 115 पोस्ट थी इलेक्ट्रीशियन की, ठीक है, 115 कुल पोस्ट थी इलेक्ट्रीशियन की। अब इस इन सभी पोस्टों को आप सभी को पता है भी कैंसिल करके वो सीटी के अंडर में ले रहे हैं। अब ये बताइए, सीटी का मतलब आप सभी को पता है भी सीईटी का मतलब हो गया कॉमन इंटरेस्ट जो टेस्ट है वो, यानी कि एक कॉमन टेस्ट दे, दे, देना होगा बच्चों को। अब यहां पर कॉमन टेस्ट देना होगा तो इस कॉमन टेस्ट के अंदर तो आ, मान लीजिए ग्रेजुएशन वाले बच्चे भी बैठेंगे, ठीक है ना, आ, जो अपर ग्रेजुएशन है, जो, जो कि पोस्ट ग्रेजुएट बच्चे हैं पीजी वाले, वो भी बैठेंगे इसके अंदर, आ, जो डिप्लोमा जिन्होंने कर रखा है वो भी बैठेंगे इसके अंदर, प्लस टू वाले बच्चे भी बैठेंगे सारे। अब ये जो आईटीआई वाले बच्चे हैं, अब सीटी के लिए सबसे पहले कॉमन पेपर होगा, उसके बाद Technical का दूसरा पेपर होना है। ये तो है नहीं भी इस इलेक्ट्रीशियन पोस्ट के लिए जो सीटी का आप कॉमन पेपर दोगे वो पास करने के बाद डायरेक्ट आपको इसमें एंट्री मिल जाएगी, भी ये आपका एग्जाम क्वालिफाई माना जाएगा। इसके लिए तो आपको दूसरा अलग से पेपर देना पड़ेगा। लेकिन जब आप ये सीटी का पेपर दोगे तो इसके अंदर तो पीजी वाले बच्चे बैठे हैं, ग्रेजुएशन वाले बच्चे बैठे हुए हैं, तो ये IT वाले जो बच्चे हैं वो यहां पर कैसे फाइट कर देंगे इस कॉमन इंटरेस्ट टेस्ट को, एग्जाम कैसे क्वालिफाई कर सकते हैं? पूरा सिलेबस अलग होता है, पूरा सिस्टम अलग होता है। जैसे कि इन, इनके पास डिप्लोमा हो गया, ग्रेजुएशन इनके पास है नहीं, तो आप सभी को पता है भी ग्रेजुएशन का सिलेबस तो अलग है होगा। तो ये मुद्दा मेन बन रहा है भी IT वाले जो बच्चे हैं वो पोस्ट ग्रेजुएट के बच्चे जो सीईटी का एग्जाम देंगे उनसे फाइट कैसे कर सकते हैं? अब उनसे फाइट नहीं करेंगे तो सीईटी का एग्जाम मान लीजिए क्वालिफाई नहीं हो रहा, प्री क्वालिफाई नहीं होगा, तो वो तो इलेक्ट्रीशियन की पोस्ट के लिए, जो इलेक्ट्रीशियन की पोस्ट है उसके लिए वो नहीं बन पाएगा, फिर तो नहीं पोस्ट बनेगी वो, तो उस पोस्ट के लिए जो बच्चा है वो एलिजिबल ही नहीं होगा फिर तो, अगर सीईटी क्लियर नहीं है। या फिर आप एक काम कर सकते हो, सीईटी का जो आप प्री एग्जाम ले रहे हो Technical वैकेंसीज के अंदर, या फिर इसके अंदर आप Technical सिलेबस डालिए, क्योंकि IT के अंदर दो साल का इन्होंने क्या Technical पढ़ा हुआ है। दो साल में जो इन्होंने मान लीजिए कोई इलेक्ट्रीशियन का बच्चा है तो वो तो इलेक्ट्रीशियन थ्योरी को ही कवर करता है, दो साल के अंदर इलेक्ट्रीशियन थ्योरी पढ़ता है, वो ये थोड़ी अभी जो दूसरे सब्जेक्ट पढ़ता है। तो इलेक्ट्रीशियन थ्योरी का आप सिलेबस डालिए या फिर इन, इनको आप सीईटी के अंडर में ले रहे हो तो। अब ये सिस्टम गलत है ना, पहले प्री क्वालिफाई करेगा ये इलेक्ट्रीशियन वाला बच्चा, उसके बाद इलेक्ट्रीशियन वाला एग्जाम क्वालिफाई करेगा। ये सबसे बड़ा बेकार सिस्टम है हरियाणा के अंदर। तब मैंने आज थंबनेल में डाला था कि HSSC सुधर जाओ, अपनी मनमानी इनको बंद करनी पड़ेगी और आप सभी को एक साथ होना पड़ेगा।
तो सबसे पहली जो डिमांड हमारी यही है कि जो भी हरियाणा के अंदर जितनी भी Technical जो वैकेंसीज निकलती है, ठीक है, जितनी भी Technical जो पोस्ट निकलती है, जैसे सबसे पहले मान लेता हूं मैं ALM की वैकेंसी है, उसके बाद एसए की वैकेंसी है, उसके बाद क्या है जेई की वैकेंसी है, ठीक है ना, अलग-अलग प्रकार की जो वैकेंसीज निकलती है हरियाणा के अंदर Technical की, इन सभी को सीटी से बाहर किया जाए। क्योंकि अदर स्टेट की बात करें, अदर स्टेट के अंदर Technical जो वैकेंसी है वो सीटी के अंडर में नहीं है, आपको अगर पता हो तो। ये हरियाणा के अंदर ही चल रहा है पूरा सिस्टम, इतना बेकार सिस्टम बना रखा है हरियाणा के अंदर। आगे मैं आपको और बताता हूं प्रोसेस, देखिए क्या कुछ बेकार और सिस्टम है। दूसरा मुद्दा हमारा क्या रहेगा सुनिए, जस्ट वेट। दूसरा सबसे बड़ा मुद्दा हमारा है रिवाइज आंसर की पर, रिवाइज आंसर की, ठीक है, ये अगर नहीं निकलेगी तब तक हरियाणा के अंदर कुछ भी चीज क्या है सही से नहीं हो पाएगी। रिवाइज आंसर की निकालनी जरूरी है, ऑब्जेक्शन के नंबर कैसे मिल रहे हैं बच्चों को ये बताना जरूरी है। अब एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लीजिए ऑब्जेक्शन लगाया है बच्चों ने, आप सभी को पता है ALM का ये मैं एग्जाम्पल लूंगा। ALM के अंदर, ALM जो एग्जाम है इसके अंदर जो ऑब्जेक्शन लगाया था बच्चों ने, मान लेता हूं मैक्सिमम पांच नंबर मानता हूं मैं, पांच ऑब्जेक्शन किसी ने लगा दिए। अभी तक इन्होंने क्लेरिफाई ये नहीं किया है कि ये ऑब्जेक्शन के नंबर क्या है, कितने मिलेंगे, कौन से क्वेश्चन इन्होंने डिलीट किए हैं, कौन से डिलीट नहीं किए, इसकी कोई भी रिवाइज आंसर की अभी तक इन्होंने नहीं रिलीज की। और जो इनका डीवी अभी चल रहा है आप सभी को पता होगा, आंसर की रिलीज इन्होंने की नहीं है, रिवाइज आंसर की। रिवाइज आंसर की से पता चलता भी हाँ भी इतने क्वेश्चन आपने क्या है इग्नोर किए हैं, इतने क्वेश्चन हमारे पास क्या है सही बैठते हैं। तो जो बच्चा है वो अपने नंबर काउंट करके लास्ट में जब फाइनल लिस्ट निकलती है उससे मैच तो कर पाए भी कितने नंबर मेरे बन रहे थे। अब मान लीजिए मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं अच्छा सा, ALM वाले बच्चों की मान लीजिए मैं एक कट ऑफ के हिसाब से चलता हूं थोड़ा सा भी, किसी कट ऑफ मान लीजिए ALM के अंदर पचपन नंबर कट ऑफ जा रही है, ठीक है, और किसी बच्चे के नंबर है फिफ्टी फोर, ठीक है ना, तो वो यहां पर एक नंबर से यहां पर चूक हो गई। अब इस एक नंबर से इस बच्चे की यहां पर चूक हुई है, तो अब इस बच्चे को ये क्या पता होगा भी इसके ऑब्जेक्शन के नंबर मिले हैं या नहीं मिले, इसके नंबर कितने थे, ये कैसे पता चलेगा इसको। इसके लिए हमें रिवाइज आंसर की निकलवानी जरूरी है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये रिवाइज आंसर की का। मैंने आपको बताया था भी, मैं चेयरमैन सर से मिला था, वहां पर इतना इन्होंने क्या है एक बेकार सा ही जवाब दिया है, इतना भद्दा जवाब दिया इन्होंने दिया है कि ना तो हमने रिवाइज आंसर की निकालेंगे, निकाली है और ना कभी निकालेंगे। इंडिया में ऐसा प्रावधान ही नहीं है। ऐसे ही उन्होंने मुंह उठा के बोल दिया, पता नहीं कौन बैठा था वहां एक वो।
तो इसमें सिस्टम क्या निकलता है, इसमें मुद्दा एक ही है भी इंडिया में क्यों नहीं निकालते हैं रिवाइज आंसर की, सभी जगह निकालते हैं, राजस्थान के अंदर निकालते हैं, यूपी में है, जो भी हरियाणा इंडिया के अंदर एग्जाम होते हैं, रेलवेज के अंदर निकाली गई है। तो ये सबसे बेकार सिस्टम हरियाणा के अंदर HSSC का सबसे बेकार सिस्टम है कि जब तक रिवाइज आंसर की नहीं निकालेंगे तब तक बच्चों को पता ही नहीं चलेगा। इंटरनली कोई उनके जो अगर जानकार बच्चे हैं, इंटरनली जो, जो स्टाफ के जो भी बंदे होते हैं, मान लीजिए किसी के चौवन नंबर बन रहे हैं, थोड़ी सी उसकी जेक या चेक चल रहा है तो अंदर ही अंदर क्या पता चल रहा है हमें जेक या चेक चल रहा है नहीं चल रहा, उसके एक नंबर यहाँ पर वो बढ़ा सकते हैं, बाद में ऑब्जेक्शन लगेगा तो वो बोल देंगे भी आंसर की के अंदर ऑब्जेक्शन के नंबर मिले इसके। तो तो ये सिस्टम क्या है हरियाणा के अंदर सबसे बेकार है। नहीं तो पूरा क्या है, जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके साथ हमेशा ऐसा ही होता रहेगा अगर आप इसके लिए आप नहीं कोई भी मुहिम उठाओगे तो। जितने भी यूट्यूबर है, जो भी टीचर्स है, उनसे भी आप सभी बच्चे रिक्वेस्ट करोगे इसके लिए आप मांग उठाओ, ठीक है ना। जो भी यूट्यूबर है अपने, चलो ठीक है अच्छी बात है, अभी क्लास लगा रहे हैं, अपने कोर्सेज वगैरह जो सेल कर रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन इस चीज़ के लिए बच्चों के लिए भी उन यूट्यूबरों को बोलना चाहिए सभी को, क्योंकि आप सभी ने देख लिया है हरियाणा के अंदर जो इतना ये बेकार सिस्टम है रिवाइज आंसर की का, अभी तक किसी भी आज तक एग्जाम की रिवाइज आंसर की इन्होंने नहीं दी है, ठीक है ना। तो इससे हमें पता कैसे चलेगा भी बच्चे के नंबर कितने बन रहे हैं, तो ये ज़रूरी चीज़ें हैं। तो ये तो मैंने आपको बता दिया। अब अगला जो हमारे पास पॉइंट बनता है क्वेश्चन का, नेक्स्ट जो हमारे पास तीसरा क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं। पहला मैंने आपको सीईटी का बताया, दूसरा मैंने आपको रिवाइज आंसर की का बताया, तीसरा हमारा जो क्वेश्चन रहेगा वो रहेगा क्वालिफिकेशन पे, ठीक है ना। क्वालिफिकेशन हरियाणा के अंदर क्यों नहीं मेंशन करते सही तरह से, ठीक है ना। अगर मेंशन कर रखी है तो दूसरे बच्चों को क्यों एंट्री करवा रहे हैं फिर वो, इस मुद्दे पर चर्चा रहेगी। अब आप सभी को पता है लेटेस्ट राजस्थान के अंदर कल ही कल ही technical हेल्पर की जो वैकेंसी है, थर्ड ग्रेड की है, technical हेल्पर की जो वैकेंसी है, technical हेल्पर थर्ड, इसकी वैकेंसी लगभग 1512 पद इन्होंने क्या रिलीज किए हैं। इसके अंदर एक एक पॉइंट इन्होंने मेंशन किया है भी हम ये करेंगे, इतने बच्चे लेंगे, इतने हमें करना पड़ेगा पूरा प्रोसेस। मैं आपको दिखाता हूं technical हेल्पर भर्ती के अंदर राजस्थान वालों ने कितने क्लेरिफाई के तरीके, एकदम बढ़िया तरीके से इन्होंने एडवर्टाइजमेंट निकाली और उसके अंदर सारी चीजें मेंशन कर दी। आपको इतने गुना हम बुलाएंगे, इतने इतने आपके पास नंबर यानी कि जो है वो मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, सारा इन्होंने क्लेरिफाई कर रखा है। ये पागल जो हरियाणा के अंदर जो बना रहे हैं HSSC वाले, ये पता नहीं कब सुधरेंगे इस चीज को देखकर। कुछ दूसरे राज्यों को देखकर भी सुधर सकते हैं ना ये। तो आप सभी बच्चों को एकजुट होना पड़ेगा क्योंकि जरूरी है उस, उस इस मुहिम को हमें स्टार्ट करना। जितने भी आप यूट्यूबर, जो भी आप आपके साथ में टच में है, जो भी टीचर आपके टच में है, उन सभी को इस चीज के लिए आप बोलो ठीक है ना। आप बार बार बोलोगे उनको तब जाकर वो जो यूट्यूबर है जो उस वीडियो बना सकते हैं या फिर इस मुद्दे के लिए क्या है खड़े हो सकते हैं, नहीं तो बस उनका काम चल रहा है अच्छी तरह से, ठीक है, आप बस भुगतते रहो ये चीजें सारी। तो मैं आपको दिखाता हूं, देखिए राजस्थान के अंदर क्या कुछ पूरा प्रोसेस रहा। ये पूरा नोटिस आप सभी ने देख लिया है, पूरा नोटिस मैं आपको पढ़कर नहीं सुनाऊंगा, आप सभी ने अच्छी तरह से पढ़ लिया होगा, आपका टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करने वाले हम। यहां पर नोटिस में जो इंपॉर्टेंट बातें हैं जो हरियाणा सरकार को सीखना चाहिए इनसे, वो मैं आपको बता देता हूं। भी देखिए क्या कुछ यहां पर हरियाणा सरकार को भी सीखना चाहिए। देखिए सबसे पहले यहां पर मुद्दा रहेगा क्वालिफिकेशन का। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्वालिफिकेशन का कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन इन्होंने क्या मांग रखी है, क्योंकि हरियाणा के अंदर भी अभी लाइनमैन की वैकेंसी निकली थी, उसमें आपने ऐसा क्यों किया। फिर देखिए क्या इन्होंने बोल रखा है, पूरा मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले यहां पर इन्होंने बोला हुआ है candidate must possesses the qualification of secondary, यानी कि प्लस टू इनके पास क्वालिफिकेशन जो सेकेंडरी है वो होनी चाहिए फ्रॉम, जो यहां पर क्या सॉरी टेंथ होनी चाहिए, सेकेंडरी मतलब टेंथ होनी चाहिए। ये इन्होंने बोर्ड लिख दिया, इस बोर्ड से हो सकती है या फिर एनी इक्विवेलेंट बोर्ड से भी यहां पर चलेगा। उसके बाद आईटीआई आपकी एनसीवीटी या एससीवीटी से होनी चाहिए, ठीक है ना, ये यहां पर लिख दिया। Equivalent qualification in the trade of electrician, equivalent इन्होंने लिख रखा है यहाँ पर, इलेक्ट्रॉन इक्विवेलेंट कौन सी होगी, इक्विवेलेंट ट्रेड इन्होंने इलेक्ट्रीशियन, lineman, SBA, wireman, power इलेक्ट्रीशियन, इन सभी को इन्होंने इक्विवेलेंट के हिसाब से यहां पर बोला हुआ है। आप बोलोगे ठीक है ये तो लिखा हुआ है यहां पर, क्लियर कैसे बात हुई। देखिए क्लेरिफिकेशन यहां पर आपको मिलेगा अच्छी तरह से, हरियाणा सरकार इनसे कुछ सीखे। सबसे पहले इन्होंने देख रखा है भी a candidate must possess requested qualification on the date fixed for document verification, यानी कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है ना, उससे पहले जो कैंडिडेट है वो उसकी क्वालिफिकेशन कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है, ये बात होगी। उसके बाद यहां पर दिया हुआ देखिए दो नंबर पॉइंट सबसे important, certificate diploma of Indian army navy air force considered equivalent to ITI. अगर किसी के पास सर्टिफिकेट है डिप्लोमा ऑफ इंडियन आर्मी का, नेवी का, एयरफोर्स का, उसे कंसीडर किया जाएगा इक्वलेंट टू आईटीआई, ठीक है ना, will only be consider equivalent qualification, ठीक है, यहां तक तो ठीक है। अगली पॉइंट, अगला पॉइंट आप देखिए, डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग, यानी कि किसी ने डिप्लोमा कर रखा है इंजीनियरिंग, यानी कि तीन साल का जो डिप्लोमा होता है पॉलिटेक्निक का, अगर किसी ने वो कर रखा है, या फिर एनी हायर क्वालिफिकेशन किसी ने बीटेक कर रखी है, ठीक है, will not be considered equivalent to ITI. ये देखो यहां पर पूरा इन्होंने अच्छी तरह से मेंशन कर रखा है। अब इसके अंदर किसी प्रकार का बच्चों के बीच में झगड़ा नहीं होगा, क्योंकि हरियाणा के अंदर इतना बुरा सिस्टम है, इतना बेकार हाल बना रखा है HSSC ने कि ना तो उन्होंने पहले क्वालिफिकेशन मेंशन की, अब क्वालिफिकेशन मेंशन नहीं की तो उसमें डिप्लोमा वालों ने भी फॉर्म भर रखा है, बीटेक वालों ने भर रखा है, एमटेक वालों ने भर रखा है, आईटी वालों ने भर रखा है। अब मुद्दा तो फिर बनेगा, वो तो केस का मुद्दा बनता है इस चीज़ का। तो पहले उन्होंने क्लेरिफाई नहीं कर रखा पूरी बातों को, अब यहां पर इन्होंने क्लेरिफिकेशन पूरा दिया हुआ है। तो ये बात सबसे इंपॉर्टेंट है। इस चीज से भी क्या है, हरियाणा सरकार को सीखना चाहिए। जो HSSC बोर्ड है ऐसे इस तरह से नोटिस निकालते हैं, सीख लो यहाँ पर कैसे नोटिस निकालते हैं, देख लो, ठीक है। आगे मैं एक बार आपको एक पॉइंट और दिखाता हूँ, देखिए ये देखिए सिलेबस के बारे में कितना अच्छी तरह से इन्होंने सिलेबस मेंशन किया हुआ है। भी सिलेक्शन जो प्रोसेस रहेगा वो यहाँ पर क्या रहेगा, प्री और मेंस दो एग्जाम होने वाले हैं। इसके अंदर क्या है, जो सिलेबस रहेगा वो मैथ के जो क्वेश्चन है वो दे रखा है, देखिए मैथ और साइंस के दस प्रश्न आएंगे, ठीक है ना, और जी जीके के प्रश्न आने वाले हैं पैंतीस। यहाँ पर दे रखा है इन्होंने कि जो इंडिया जीके के प्रश्न आएंगे पांच और Technical के आएंगे पचास। अब हरियाणा पागल जो है बना रहे हैं HSSC वाले बच्चों को, कभी Technical के चालीस क्वेश्चन दे रहे हैं, कभी Technical के बीस क्वेश्चन दे रहे हैं, कभी Technical के तेरह क्वेश्चन दे रहे हैं। ये इतना बेकार सिस्टम है ना हरियाणा का, ठीक है ना। उनको दिखाओ कुछ जाके, इस चीज सिखाओ इनको। यहां पर देखिए, अब किसी एग्जाम के अंदर हरियाणा के अंदर पिछले जो ALM का जो एग्जाम था, कैटेगरी नंबर शायद वो एक थी, उसके अंदर एक सौ तिरासी पोस्ट थी। इस एक सौ तिरासी पोस्ट के अंदर लगभग साढ़े तीन गुना बच्चे बुला लिए। आपको पता हो तो साढ़े तीन गुना बच्चे बुला रखे हैं इसके अंदर। और इसी एडवर्टाइजमेंट के अंदर कैटेगरी नंबर इक्कीस और तेरह सौ वाली पोस्ट के अंदर इन्होंने बुला लिए आठ गुना बच्चे। तो ये पागल बना रहे हैं फिर तो हमें भी किसी के अंदर साढ़े तीन बुला रहे हैं, किसी के अंदर आठ गुना बुला रहे हैं। अब रिवेन्यू असिस्टेंट क्लर्क का एग्जाम हुआ, उसमें तीस गुना बच्चे बुला लिए। तो क्या बच्चों से ही आप क्या है जो भी ट्रांसपोर्ट का जो खर्चा वगैरह जो आपका खर्चा है वो बच्चों से ही लोगे क्या आप सारा सिस्टम भी इधर उधर बच्चे जाएंगे, और एक बच्चा अगर एक जगह से जा रहा है अपने घर से तो कम से कम दो से पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये का खर्चा हो रहा है, तो वो सरकार के खाते में जाएगा फिर तो। मेन बात तो यही है। इसी तरह से आप बच्चों से पैसे कमा रहे हो फिर तो। इस चीज़ के लिए बोलना चाहिए, मैं बार बार बोल रहा हूँ आपको, जितने भी यूट्यूबर है उनको बोलो आप सभी बच्चे इस चीज़ के लिए आप उठाओ, मांग उठाओ इस चीज़ के लिए। ये नोटिफिकेशन आप दिखाओ, ये देखो नोटिफिकेशन इसमें इन्होंने मेंशन कर रखा है, तो आपने क्यों नहीं मेंशन किया, आप पर कौन सी ऐसी क्या बात चल रही है अभी ये। तो यहां पर देखिए क्या लिखा हुआ, देखिए दस टाइम यानी दस गुना बच्चे बुलाएंगे, इन्होंने लिख दिया, बस ठीक बात, अच्छी बात है। ये देखो इन्होंने पहले मेंशन कर रखा है प्री एग्जाम आपका होगा, उसमें be ten time to the total number of vacancies.
टोटल नंबर ऑफ़ वैकेंसीज है, उसके दस गुना बच्चे हम बुलाएँगे। ये देखो कितनी अच्छी तरह से इन्होंने लिखा हुआ है। अब ये हरियाणा सरकार पता नहीं कब सुधरेगी सिस्टम HSSC कब सुधरने वाले हैं। तो इनका मेंस एग्ज़ाम होगा, उसमें देखिए सिलेबस निर्धारित पहले ही कर दिया। साइंस के पाँच परसेंट, मैथ के पाँच परसेंट, तीस परसेंट जीके राजस्थान के, दस परसेंट इंडिया जीके के, सौ परसेंट Technical के। ये होता है सिलेबस निर्धारित कर रखा है इन्होंने, क्योंकि वो जागरूक बच्चे हैं, इस तरह से नहीं अभी जो राजस्थान वाले बच्चों ने इस चीज़ की मांग भी उठाई थी, तो हरियाणा वाले बच्चे भी क्या है, थोड़े इस चीज़ के लिए आप मांग उठाओ। और जितने भी आपके यूट्यूबर्स टीचर जो जिनसे आप स्टडी कर रहे हो, जिनसे आप पढ़ाई कर रहे हो, चाहे वो Technical के हो चाहे ना हो, नॉन Technical के हो, उनको आप बोलो भी इस चीज़ के लिए मांग उठाओ सर आप, ठीक है ना, तब जाकर क्या है कहीं आपकी ये बातें सुनी जाएगी। HSSC के थोड़े से कान में क्या है जो बातें जाएगी ये। तो मेरा तो मुद्दा ये था जो मैंने आप सभी को बता दिया, क्योंकि HSSC करवा रही है बच्चों को आपस में जो है वो लड़वा रही है बच्चों को, ये सिस्टम गलत है। अब इस चीज़ के लिए HSSC को क्लेरिफिकेशन बिल्कुल देना चाहिए और बच्चों को भी वहां पर जाकर इस चीज़ का मांग उठानी चाहिए। HSSC में आप जाओगे, अकेला बच्चा कोई जा रहा है तो वहां पर कोई भी नहीं सुनेगा आपकी, ठीक है ना। वहां पर इतना रूडली बिहेव कर रहे हैं, जो भी वहां पर स्टाफ बैठे हुए हैं ना, वो इतना रूडली बिहेव कर रहे हैं भी, जो कोई भी अगर उनसे आप क्वेश्चन पूछोगे इतना बेकार बातें वो बता रहे हैं, इतना बेकार जवाब दे रहे हैं, ताकि बच्चा वहां से अपने आप डीमोटिव हो जाता है, भी यहाँ पर कुछ मिलने वाला है नहीं, फिर क्या करें बताओ। तो थोड़ी सी यूनिटी बनेगी, यूनिटी यूनियन बनवानी जरूरी है। यूनियन बनाओगे, यूनिटी बनाओगे, तब जाकर के आपकी बात ये आगे पहुंच सकती है। अदरवाइज अकेला बच्चा वहां जाएगा कुछ नहीं बनेगा फिर, ठीक है ना। तो यही बातें थी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो मैंने आपको बता दिए। अब आपके दिमाग में क्या है, कमेंट बॉक्स में लिखोगे अच्छी बात है, लेकिन कमेंट बॉक्स में लिखने से पहले अगर आपके कोई भी जो टीचर है, जो यूट्यूबर है, उनको बोलना जरूरी है। आप उनको बोलिए जी इस चीज़ पर आप बोलो, वीडियो बनवाओ आप इस चीज़ पर जबरदस्ती, ठीक है ना। बोलना जरूरी है, नहीं बोलोगे तो फिर क्या फायदा है, फिर तो ऐसे ही तो चल रहा है सिस्टम, चलता रहेगा फिर तो। तो चलिए साथियों, उम्मीद करता हूं आपके दिमाग में जो भी बातें आपके चली है, जो मैंने बताई है, अच्छी लगी होगी। बिल्कुल इन पर क्या इंप्लीमेंट होना चाहिए। और मैं भी दुआ ये करता हूं भी जो भी बच्चे हमारे साथ में जुड़े हुए हैं उनके साथ में अन्याय क्या है बंद हो। HSSC का जो ये चल रहा है, इतना खेल जो सिस्टम चल रहा है, बुरा हाल जो चल रहा है HSSC का, ठीक है। मिलते हैं next, thank you very much.